मेरा पुरा घर सजा हुआ था पापा चिलाते हुए अमर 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 कहा है मम्मिन का फूल वाले को लेने गया है पापा थोड़े परसान से लाइट वाला अभी तक नहीं आया है टाइम ही कितना बचा है बस कुछ गंटों की ही तो बात है और काम कितना सारे है सारे घर में पापा की ही आवाज गुझ रही थी मैं पूल वाले को लेकर आया उसे उसका काम बताया फिर लाइट वाले को लेकर आया उसे उसका काम बताया पापा चिलाते हुए हलवाई अंकल के पास दे और बोले खाने में कोई कमी नहीं होनी चाहिए इज़त का स्वाल है तो हलवाई अंकल बोले बड़े भाईया हमारी भी बिटिया है आप परसान नहों आपकी इज़त हमारी इज़त है हम सब सबाल लेंगे मैं भी अपने काम में वैस्ट था इसलिए करल से अपनी बेहन को देखा नहीं था मैं हर बार कोशिज करता और रह जाता उसे देख नहीं पाया कभी ये काम कभी वो काम अब मैं पापा से आख बचा कर घर की तरफ जा रहा था घर पहुँचकर जब बेहन के कमरे का द्रुआजय को खोलना चाहा तब ही पापा की अवाज आई अमर कहा है और मैं उन्हीं पाउं बिना बेहन को देखे वापस आ गया आकर पापा बोले बजार चला जा मैं बजार गया समान लाया उसके बाद फिर मैं घर गया तो आंगन में मेरी बेहन बैठी हुई थी उस पर हल्दी लगाई जा रही थी और उसके चेरे पर काला ठिका लगा था वो ऐसा लग रहा था जैसे चांद पर दाग लगा हो मैं बाहर वाले गेट से छुप कर उससे देख रहा था और पोशिस करते हुए भी मैं खुद को रोने से नहीं रोग पा रहा था फिर मैं अपने आसवे च्पाते हुए अंदर गया और वो रोती हुए आई मेरे गले लगका जोड जोड से रोने लगी मैं भी रो रहा था लेगिन खुद को संभालते हुए बोला बस कर पगली अब रुलाएगी क्या और मैं उसे मासी को देते हुए कमरे में भाग गया और खुद को रोने से रोग नहीं पाया काम करते करते साम हो गई थी बारात आने वाली थी पापा मुझे बुला कर बोले फोन करके पूछो बारात कहां आ गई यहां किते टाइम में पूँच जाएंगे मैंने फोन किया तो जवाब मिला कि 30 मिन्ट में पूँच जाएंगे मैंने पापा को बोला और वो सब पर चलाने लगे अभी कुछ नहीं हुआ है बारात आने वाली है वैसे पिताजी चला चला कर खुड को रोने से रोक रहे थे और बरात आ गई बरात का स्वागत बड़े जोर सोर से किया गया सारे काम अच्छी तरह होगे और इसी बाग दोड में कब सुबह हो गई पता ही नहीं चला सारे काम ठीक से हो चुके थे पिताजी फिर चला आई बोले बरातियों के नास्ते के तैयारी करवाओ मैंने कहा पापा आप बैठों मैं सब करवाता हूँ नास्ते से फ्री होकर विदाई की तैयारी की जाने लगी भाग दोड में कब विदाई का समय आ गया कुछ पता ही नहीं चला धर के गेट पर फूलों से सज्जीवई गाड़ी खड़ी कर दी गई सब रो रहे थे और बहन के गले लगा है थे पिता जी जो कुछ दिन से चिला चिला कर खुद को रोगने से रोक रहे थे आज खुद को रोग नहीं पाई बहन मासी से मिली बुआ से मिली चाची ताई सबसे मिली लाश्ट में मुझे ढूंडा जाने लगा अरे अमर कहा है फिर अवाज लगाई गई अमर अमर और मेरी आँख खुल गई मम्मी चिला रही थी उठ जा, नो बज गए, कॉलेज नहीं जाना कि आज अब मैं उठ कर सोचने लगा क्या ऐसा हो सकता है मेरी तो कोई बहन नहीं है और मेरी आँखे आशों आचुके थे मैं उठा, त्यार हुआ, नास्ता किया और कॉलेज चला गया मिल सकें और यह बिलकुल फ्री है तो मिलता हूँ आपको एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए गुडबाई